Hello friends, welcome to my channel. आज हम पनीर की भुर्जी बनाने वाले हैं। यहाँ मैंने 400 ग्राम पनीर का यूज़ किया है। 400 ग्राम पनीर में के ही हिसाब से मैंने इसमें मसाले सब ऐड किए हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। पनीर की भुर्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और इन्हें हम रफली चॉप कर लेंगे। रफली चॉप मैंने इसलिए किया है क्योंकि मैं इसे हैंड ब्लेंडर में अपने मीडियम बारीक कट करने वाली हूँ। आप हाथ से भी कट कर सकते हैं। हमें बस प्याज को बारीक करना है। मेरे पास हैंड ब्लेंडर है तो मैंने उसका यूज़ किया है प्याज को बारीक करने के लिए। देख सकते हैं आप। इसी हैंड ब्लेंडर में मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर भी चॉप कर लिए हैं। फिर हमें चार पांच हरी मिर्च लेनी है। मिर्च अपने हिसाब से लहसुन लिया है, कढ़ाई चढ़ाई है, उसके बाद हम इसमें तेल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद हमें जीरा ऐड करना है। लहसुन को मैंने कूट लिया है, कूट के डाला है मैंने लहसुन को। हरी मिर्च, कड़ी पत्ता सब अच्छे से क्रैकल हो जाने के बाद हम इसमें अपनी प्याज डाल देंगे। सारा प्याज डालने के बाद इसको अच्छे से हल्का ब्राउन होने तक हमें थोड़ा सा भूंजना है और वो हो जाने के बाद हम मसाले ऐड करेंगे। मसाले के लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और किचन किंग मसाला डाला है, पनीर मसाला। इसको एक मिनट तक हमें भूंजना है। एक मिनट तक भूनने के बाद ज़्यादा देर तक नहीं भूंजना है, फिर हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर ऐड करने के बाद हमें इसमें नमक डालना है। नमक डाल देंगे। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। फिर इसको अच्छे से पका लेंगे, थोड़ा ढक के पका लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च ऐड किया है। एक बारीक काट के शिमला मिर्च मैंने ऐड किया है। आप चाहें तो डालें, नहीं भी डालेंगे तो चलेगा। आपके टेस्ट के हिसाब से डिपेंड करता है आपको कैसा बनाना है। उसके बाद इसमें मैंने पनीर क्रम्बल कर लिया है। क्रम्बल किया हुआ पनीर हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से फिर हमें मिक्स करना है। सारा पनीर ऐड कर दिया है मैंने और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। 400 ग्राम पनीर लिया है मैंने यहाँ पे। आप पनीर अगर कम कम ले रहे हैं तो उस हिसाब से मसाले कम कर सकते हैं। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है। एक एक मिनट में ढक ढक के पकाना है और चेक करते रहना है। देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो चुका है।
इसको अच्छे से मिक्स करना है। इसका बहुत सॉफ्ट हो जाएगा, स्मूथ और देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। उसके बाद हम इसमें लास्ट में अपना फ्रेश धनिया पत्ता ऐड कर देंगे। धनिया पत्ता ऐड करने के बाद हमें गैस को बंद कर देना है और हमारा paneer bhurji बिल्कुल तैयार है। आप ज़रूर से ट्राई करें, बहुत जल्दी, इजी और अच्छे से बन जाता है ये। Thanks for watching.